तो हेलो गाइज, मैं युवराज सौरभ आप लोगों का एक बार फिर से Op study solution में स्वागत करता हूं। तो दूसरी जो वीडियोज़ है हमारे BBOSE के सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, जो भी हमारे दिसंबर सेशन 2022 के स्टूडेंट हैं। तो गाइज़ उनका जो है एग्ज़ाम काफ़ी ज़्यादा जल्द होने वाला है। जैसे कि आपको पता होगा bihar open board ने जो है अभी जो है क्या किया है कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ठीक है ना। तो ऐसे में ये कंफर्म हो चुका है कि आपकी जो इंतज़ार की जो घड़ी है और ये कंफर्म हो चुका है कि एग्ज़ाम जो है जून के फर्स्ट वीक में जो है होएंगे। Admit card datesheet आपका बहुत ही जल्द आएगा, ठीक है। और लेटेस्ट अपडेट देने वाला बहुत सारे स्टूडेंट का कन्फ्यूज़न है कि सर एग्ज़ाम डेट बताइए, तो मैं इस वीडियोज़ में आपका एग्ज़ाम डेट बता दूंगा, कब से कब आपका एग्ज़ाम होएगा। मेरी बात हुई है, ठीक है, ऑफिस से मेरे को इन्फॉर्मेशन मिली है। और आपके Admit card किस तारीख को जो है रिलीज़ किया जाएगा, कौन से डेट को आपका datesheet आएगा, एग्ज़ाम का शेड्यूल आएगा, तो वो भी मैं बताने वाला हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को मैसेज करके ये भी पूछ रहे हैं क्या सर एग्ज़ाम जब बिहार बोर्ड करवा रही है तो पैटर्न में क्या चेंजेस आएंगे, सिलेबस वही रहेगा या नया आएगा। तो इस वीडियो में हम हंड्रेड परसेंट आपको क्लियर कर देने वाला, सारा डाउट क्लियर कर देने वाला। मेरे पास बहुत सारे मैसेज आए स्टूडेंट के कि सर सिलेबस वगैरह क्या चेंजेस होंगे, तो या फिर अ, अगर बिहार बोर्ड एग्ज़ाम ले रही है तो अपने तरीके से लेंगे, क्या क्वेश्चन डिफरेंट पूछे जाएंगे, फिफ्टी ऑब्जेक्टिव, फिफ्टी सब्जेक्टिव, फिफ्टी फिफ्टी रहेंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको कंफर्म करने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखो, ठीक है, पूरा देखो वीडियो को यार, तुम लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, ठीक है ना। वीडियो को पूरा देखोगे तभी तो इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और चले जाओ तो वीडियो को देखते नहीं, कमेंट्स करते रहते हो कि सर एग्जाम कब होगा। अरे भाई पहले वीडियोस तो देख लो, सारा इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। और फिर कोई डाउट रह जाता तो हमसे सवाल करो लास्ट में, ठीक है। तो चलिए गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और एक चीज़ मैं और बता देने वाला हूँ गाइस, देखो यार हमारा जो ये Op study solution है फिफ्टीन के पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर आज कंप्लीट हो जाएगा। आप लोगों के सपोर्ट के लिए थैंक यू सो मच। हमारे चैनल को आप लोग सपोर्ट कर रहे हो, इस तरह हमारे चैनल को आप सपोर्ट जरूर करते रहे, ठीक है। और जो भी नए हो अभी तक जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करनो कर लो ना भाई, किसका इंतज़ार कर रहे हो, क्योंकि हमारा ही चैनल आपको जो है सबसे पहले अपडेट देगा और जो भी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है इसी चैनल पे अवेलेबल होएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। तो चलिए गाइस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस मैं बता देने वाला हूँ, देखो यार मैं थोड़ा सा एग्ज़ाम कब होएगा, datesheet कब आएगा, Admit card अब कब कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, कब डाउनलोड कर पाएंगे, उससे पहले मैं आपको बता देने वाला हूँ। देखो यार अभी जो है ना सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं होने वाले। मैंने आपको जो सिलेबस दिखाया है अभी वो उसका सिलेबस मैंने दिखाया है, टेंथ का भी दिखाया है, ट्वेल्थ का भी दिखाया है, उसी सिलेबस में से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अभी ऑफिशियल ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाला है बोर्ड ने कि भाई ये, अ, फिफ्टी ऑब्जेक्टिव आएंगे, फिफ्टी सब्जेक्टिव आएंगे, ठीक है ना। ये एक अनुमान है, ठीक है, एक्सपेक्टेशन है कि भाई हो सकता है बिहार बोर्ड ले रहा है तो अपने तरीके से, लेकिन अभी जो है ना तुम लोग पुराने पैटर्न पे ही, अ, प्रिपरेशन करो।
जो पुराना प्रीवियस ईयर का BBOSE का क्वेश्चन पेपर है ना, उसी से तैयारी करो भाई। 10-20 दिन में क्या मतलब पैटर्न चेंज हो जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है। ये सब जो है एक महीना पहले ऐसा बता, बत, इन्फॉर्म कर दिया जाता है। अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं है, तो मेरे हिसाब से जो है पुराना वाला ही रहना वाला है, मेरा अपना एक्सपीरियंस है, ठीक है। अगर हो जाए तो इसमें भी हो जाएगा, उसमें भी कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। आपका सिलेबस वही रहेगा, उसी में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अलग से बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को ये पूछे डाउट है उनका कि सर सिलेबस कहाँ से, बिहार बोर्ड से पूछा जाएगा प्रीवियस, तो ऐसा कुछ नहीं है, BBOSE ओपन बोर्ड से ही पूछा जाएगा, ठीक है। ये आप रख लो, रेगुलर वाले से नहीं, अगर बिहार बोर्ड करवाएगी करवाएगी। और एक चीज़ और देखने को मिला है, आपका जो ना सर्वर, सर्वर जो है ना BBOSE का जो सर्वर है वो BBOSE ऑर्ग है, उस पर अपडेट आएगी, ठीक है। अभी जो उसका ओल्ड वाला सर्वर था वो ई ओ ई की टीम के पास है, उस वो हैंडल कर रही है, ठीक है। रिजल्ट वगैरह अभी देखो चेक नहीं कर पाओगे क्योंकि वहाँ पे अभी बंद कर रखा है उन लोगों ने। अब उनकी मर्जी भाई मेरे, जब वो कंफर्म वेरिफिकेशन कर रहा है, कब कर रहा है नहीं कर रहा है, अभी तक उन लोगों ने किया नहीं, रिजल्ट का नहीं किया। लेकिन एग्ज़ाम का जो है ना, एग्ज़ाम वाला जो वेबसाइट है जहाँ पे Admit card आएगा, datesheet तुम लोगों का आएगा, तो वो सर्वर भी वो उसको दे दिया गया है, वो अपना अपडेट कर रही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो ये क्लियर है कि आपका अपडेशन होएगा, सारा कुछ जो है सर्वर पे आ रहा है, आ रहा है, ठीक है। अपडेट होके आपको Admit card डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिलेगा, ऑनलाइन आप डाउनलोड कर पाएंगे बहुत ही जल्द, ठीक है। तो मैंने ये सारी चीज़ें बोल दिया। देखो Admit card कब आएगा भाई मेरे, देखो Admit card जो है ना आप लोगों का अभी क्या चल रहा है, मई का जो है मिड चल रहा है, तो Admit card जो है ना 20 से 25 तारीख के बीच में आएगा। कब? 20 से 25 के बीच में आपका Admit card जारी किया जाएगा, 20 मई से 25 मई के बीच में। अभी देखो टेंथ के एग्ज़ाम होंगे पहले, जैसा इन्फॉर्मेशन है जून के फर्स्ट वीक में टेंथ के एग्ज़ाम होंगे और जून के लास्ट वीक में जो है ना ट्वेल्थ के एग्ज़ाम होंगे। जब बिहार बोर्ड एग्ज़ाम ले रही है तो भाई बिहार बोर्ड तो अलग अलग एग्ज़ाम लेती है, एक साथ लेती नहीं है। टेंथ के पहले लेगी, ट्वेल्थ के बाद में लेगी, ठीक है। तो इस तरह से होंगे। तो ये Admit card मैंने बता दिया है कब आएंगे, तो दस से सॉरी दस से नहीं बीस से पच्चीस के बीच में आएंगे। और datesheet इनका दोनों एक ही साथ आता है, datesheet Admit card जो है ना एक ही साथ रिलीज किया जाएगा। तो मैं आपको बताऊँ, और देखो सब मैं एक चीज़ मैं बता देखो, और मैं डेमो के लिए ना तुम लोगों को Admit card कैसा होता है, ORIGINAL Admit card और नेट पे निकालते हैं वो कैसा होता है, एग्ज़ाम का जो datesheet में शेड्यूल है ना वो कैसा रहेगा। मतलब देखो यार इनके एग्ज़ाम जो है ना पहले जो है ना जो शेड्यूल भी वो सेट करती थी वो एक दिन में दो एग्ज़ाम होते थे। ऐसा ना हो करके गाइस आपके एक दिन में एक ही एग्ज़ाम होंगे, ऐसा इस बार हो सकता है। ये चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। BBOSE जब एग्ज़ाम करवाती थी तो एक दिन में दो एग्ज़ाम पढ़ते थे, मतलब कि डबल शिफ्ट में पढ़ते थे। अभी हिंदी का दे रहे हो तो फिर फर्स्ट फर्स्ट शिफ्ट में हिंदी, तो सेकंड शिफ्ट में आपको इंग्लिश का देखने को मिल रहा था। तो ऐसा देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अलग अलग जब एग्ज़ाम हो रहे हैं, टेंथ के एग्ज़ाम पहले ट्वेल्थ के बाद में, तो टाइम इन लोगों के पास ज़्यादा है।
ठीक है। टाइम भी ज़्यादा है, स्टूडेंट भी कम है, तो अलग अलग होंगे। आपके एक दिन में एक ही एग्ज़ाम पढ़ेंगे, इतना मेरे को श्योरिटी है, गारंटी है। BBOSE का जो अब एग्ज़ाम होगा थोड़ा नए तरीके से हो रहा है, ठीक है। तो एक दिन में जो एक एग्ज़ाम होंगे तो डरने की ज़रूरत नहीं है, करते रहो तैयारी और तैयारी पे फुल फोकस करो और हमारे चैनल के साथ बने रहो। देखो यार, जो भी होएगा नोटिफिकेशन, जो भी होएगा नोटिफिकेशन आपको जल्द दे दिया जाएगा, कैसा पैटर्न रहेगा, कितना क्वेश्चन पूछे जाएगा, ये मेरे हिसाब से जो है ना 20 तारीख तक ये आपको क्लियर कर देगा, ठीक है। अभी नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, या हम लोग कोशिश कर रहे हैं बोर्ड ऑफिस से निकलवाने का क्या होने वाला है, ठीक है। तो बने रहो हमारे चैनल के साथ, जब भी कोई नई अपडेट आएगी तो ज़रूर सबसे पहले हम लोग आपको देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और एग्ज़ाम की तैयारी करते रहो भाई मेरे, देखो तुम लोगों ने पहले से पढ़ रखा है, रिवाइज करो ना, उसी को रिवाइज करो। जो प्रीवियस ईयर का पीडीएफ वगैरह लिया है उसी को करो, हम लोगों ने जो गेस पेपर दिया उसको करो। हमारे चैनल में बहुत सारी वीडियोज़ अवेलेबल है, प्रीवियस प्रीवियस ईयर ज़्यादा फोकस करो। बिहार बोर्ड ले कोई बोर्ड ले, प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन रहेंगे, वही क्वेश्चन सेम रहेंगे, कोई नया क्वेश्चन ऐसा ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा। लेकिन आप प्रीवियस ईयर बनाओगे तो उससे ज़्यादा आपको एटी नाइन्टी परसेंट वही से आने वाला है, दस बीस परसेंट अलग से आए वो अलग बात है, ठीक है। नए क्वेश्चन में अगर बोर्ड बिहार बोर्ड ले रही है तो थोड़े से नए आएंगे, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर वहीं से पूछे जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें पढ़ाई लिखाई जोर शोर से करो, ठीक है। कोई दिक्कत होती है तो हमको बोलो, और नए नए क्वेश्चन पेपर मैं सॉल्व करवा रहा हूँ, ठीक है। मैं ट्राई कर रहा हूँ, मेरे पास टाइम टाइम निकाल के तुम लोगों को मैं प्रीवियस ईयर के सॉल्व करवा रहा हूँ, जो आपके एग्जाम में पूछेंगे, जो हम लोग सॉल्व करवाएंगे ना वही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आप लोग इंतज़ार करो, ठीक है, बहुत ही जल्द आने वाला है वीडियोज़, ठीक है। और हमारे चैनल पर बने रहो, ठीक है। मैंने आपको लगता है सारी इन्फॉर्मेशन दे दी, ठीक है। और जून जुलाई सेशन 2022 के जो स्टूडेंट है भाई, मेरे मार्कशीट का इंतज़ार कर रहे हो, जो भी तुम्हारा रिजल्ट वगैरह है वो मेरे हिसाब से मई के लास्ट तक जो है तुम लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अभी ट्वेल्थ क्लास की भी लिस्ट आने वाले मैं दिखाऊंगा, ठीक है। एक ही वीडियोज़ में मैं सारा कुछ रख दे रहा हूँ, तो क्या करूँ यार, अभी क्या मैं बार बार वीडियोज़ बनाऊँ, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट देखा करो, बढ़िया से देखो, लाइक करो, शेयर करो, ठीक है। इस तरह हमारे चैनल पर बने रहो। तो उम्मीद करते हैं गाइस आप लोगों को सारी जानकारी मिल गई। दिसंबर सेशन 2022 के स्टूडेंट को मैं एक बार और बता देने वाला हूँ, डेट शीट Admit card काफ़ी जल्द आने वाला है। पढ़ लो, अभी भी पढ़ लो, मौका है, नहीं पढ़ोगे तो फेल कर जाओगे। बाद में मेरे को मत बोलना कि सर हमारा दो साल से तीन साल से क्लियर नहीं हुआ, लटका हुआ है, मेरा नंबर बढ़वा दो, चोरी चल रहा है, नहीं चल रहा है। पढ़ लो ना, थोड़ा सा पढ़ लोगे। और देखो बोर्ड एग्जाम में मार्क्स लाने के लिए, ज़्यादा मार्क्स लाने के लिए तुम एक चीज़ एक चीज़ अपनाओ, एक मेरी चीज़ फॉलो करो, ठीक है। तुम सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, फॉर्मूले पढ़ने की कोशिश करो, लिख लिख के याद करो, ठीक है। अभी ज़्यादा रिवाइज करो, ठीक है, लिख लिख लिखने की कोशिश करो, और जो तुमने पढ़ा है उसको बार बार मतलब रिवीजन करते रहो, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं एक नई वीडियोस बनाकर तुम लोगों को बताऊंगा। मैंने बहुत सारी वीडियोज़ भी बनाया एग्जाम में कैसे मार्क्स लाएँ, फिर भी हम लोग दोबारा से बनाएंगे, ठीक है ना, देते रहेंगे इन्फॉर्मेशन ऐसी। तो चलिए मैं सारा अपडेट दे दिया, ठीक है। इस तरह इस तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहो। उम्मीद करते हैं वीडियोज़ पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर। इस तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहो। मिलेंगे फिर एक नई वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मैं डबल डबल बार रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है, क्या करूँ। और चलो यार, तुम लोगों का मतलब कुछ तो क्लियर हुआ ना, एग्ज़ाम खत्म हो रहा है। चलो थैंक यू सो मच।